फ्रेंड्स, ये बताइए स्मोकिंग रायता या अंगारा रायता किस किस ने खाया है? आज हम आपको पारंपरिक तरीके से बूंदी का रायता बनाकर दिखाएंगे, जैसे पुराने ज़माने में दादी नानी बनाया किया करती थी।
नमस्कार दोस्तों, मैं रुचि वर्मा, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही टेस्टी, बहुत ही स्वादिष्ट बूंदी का रायता।
बूंदी का रायता बनाने के लिए हमने दो पैकेट छाछ ली है। आप छाछ की जगह इसे दही में भी बना सकते हैं। छाछ को अब हम एक बाउल में निकाल लेंगे। स्मोकिंग रायता या अंगारा वाला रायता बनाने के लिए हम नीम की छाल लेंगे। साथ ही हम तीन से चार टुकड़े कोयले के लेंगे। अगर आपके पास नीम की छाल नहीं तो आप नीम की छाल की जगह 10 से 15 कड़ी पत्ते ले लीजिए। कोयला आपको प्रेस करने वाले के यहाँ से बड़ी आराम से और आसानी से मिल जाएगा। कोयले को हम गैस पर बिल्कुल तेज आंच में बिल्कुल लाल होने तक इसे अच्छे से जलाएंगे। कोयला जब तक अंगारे की तरह ना दिखने लगे। नीम की छाल के अब हम छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ लेंगे, जिससे कोयले पर रखने से बड़ी आराम से और अच्छे से सुलग जाए। कोयला भी बहुत अच्छे से लाल बिल्कुल अंगारे की तरह हो चुका। अब इसे हम निकाल कर कटोरी में रख लेंगे। गांव में दादी नानी लोग इस रायते को बनाने के लिए मिट्टी के बर्तन का यूज़ करते थे। कोयले वाली कटोरी को अब हम एक बाउल के अंदर रखेंगे। अब इन्हीं अंगारों पे हम थोड़ा सा देसी घी डालेंगे, साथ ही इसमें हम हींग डालेंगे। हमने जो नीम की छाल को छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ के रखा था, अब इसी अंगारों पे डाल देंगे। अब इसी बाउल पे हम ढक्कन लगा देंगे, जिससे नीम की छाल और देसी घी और हींग का धुआं बहुत अच्छे से बाउल के अंदर भर जाए। हम आपको बाउल का ढक्कन थोड़ा सा खोल कर दिखाते हैं कि बाउल के अंदर धुआं कितने अच्छे से भर चुका है। इसे हम दो से तीन मिनट के लिए ऐसे ढके रखेंगे। दो मिनट के बाद अब हम बाउल का ढक्कन खोलेंगे। इस बाउल से अब हम कटोरी को निकाल लेंगे। अब उसी बाउल के अंदर हमने जो छाछ रखी थी उस छाछ को हम डाल देंगे और इसे हम ढक देंगे। फ्रेंड्स देखिए, धुआं अब भी बहुत तेज़ी से निकल रहा है। हम आपको एक दूसरा तरीका बताते हैं, ये बहुत ही सरल और बहुत ही आसान है। आप अंगारे वाली कटोरी को उठाइए और जिस बर्तन में हमने छाछ रखी थी उस बर्तन के अंदर इस कटोरी को रख दीजिए। इसे हम दो मिनट के लिए ढक देंगे, जिससे धुआं पूरी छाछ के अंदर अच्छे से मिल जाए। फ्रेंड्स, इस समय हमारे पास मिट्टी का बर्तन नहीं है, इसीलिए हम इसे स्टील के बर्तन में बना रहे हैं। पारंपरिक तरीके से स्मोकिंग रायते को मिट्टी के बर्तन में बनाया जाता है। मैं वीडियो बनाने के लिए इसे बार-बार खोल कर दिखा रही हूँ, पर इसे बार-बार नहीं खोला जाता है। ये जितनी देर ढककर रखा रहेगा उतनी अच्छी महक इसमें आ जाएगी। ढक्कन हमें जब भी खोलना जब इसका धुआं निकलना बंद हो जाए। इसका धुआं निकलना बंद हो गया है।
अब इस कटोरी को हम छाछ से निकाल लेंगे। कटोरी को छाछ से निकालने के बाद छाछ को हम ढककर पाँच मिनट के लिए ढककर अच्छे से रख देंगे, जिससे इसमें धुएं की खुशबू अच्छे से बनी रहे।
पाँच मिनट के बाद अब हम छाछ का ढक्कन खोलेंगे। फ्रेंड्स, छाछ के अंदर बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। अब इसमें एक छोटा चम्मच हम लाल नमक डालेंगे। साथ ही एक चम्मच इसमें हम भुना हुआ जीरा पाउडर डालेंगे। थोड़ा सा सफ़ेद नमक, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर या स्वाद अनुसार, आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर। इन सभी मसालों को हम छाछ में अच्छे से मिला लेंगे। सभी मसाले छाछ में अच्छे से मिल चुके हैं। बूंदी का रायता बनाने के लिए हमने एक कटोरी मसाला बूंदी ली है। रायता बनाने के लिए हमने सादी छाछ का यूज़ किया है। अगर आप मसाला छाछ पसंद करते तो आप मसाला छाछ भी ले सकते हैं। अब इस बूंदी को हम छाछ में डाल देंगे। बूंदी को हम छाछ में अच्छे से मिला लेंगे। बूंदी छाछ में डालते ही कुछ ही सेकंड के अंदर अच्छे से फूलने लगी है। अब इसको हम ढक देंगे और इसमें हम तड़का लगा लेंगे। तड़का लगाने के लिए पैन में एक छोटा चम्मच हम सरसों का तेल डालेंगे। तेल अच्छे से गर्म हो चुका। अब इसमें एक छोटा चम्मच हम जीरा डालेंगे, साथ ही इसमें थोड़ी सी हींग डालेंगे। दो हरी मिर्च ली, इसे हमने बीच से तोड़ दिया है। तड़का तैयार है, गैस को बंद कर देंगे। अब इसी तड़के को हम बूंदी के रायते में डालेंगे। तड़का लगाने के बाद इसे कुछ देर के लिए ढककर रख देंगे, जिससे इसमें तड़के की खुशबू अच्छे से बनी रहे। तड़का लगने के बाद तीन मिनट बाद हमने ढक्कन को खोला है और ढक्कन को खोलने के बाद इस तड़के को हम अच्छे से पूरे रायते में मिला लेंगे। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही स्वादिष्ट स्मोकिंग बूंदी का रायता बनकर तैयार है। यकीन मानिए फ्रेंड्स, ये बहुत ही स्वादिष्ट लगता है।
यह रायता खाने में इतना स्वादिष्ट लगता है कि आप एक बार अगर इसे बनाएंगे तो बार-बार बनाकर खाते रहेंगे।
फ्रेंड्स, इस वीडियो को देखकर शायद आपको नानी और दादी की याद आई होगी कि बचपन में हमारी नानी दादी इसी तरीके से हम लोगों को खाना बनाकर खिलाया करती थी।
मिलती हूँ आपसे आने वाली अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।